आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मेथी के परांठे। आज हम बनाएँगे पंजाबी स्टाइल में एकदम परफेक्ट तरीके के साथ। बहुत ही आसान तरीका मैं बताऊँगी जिससे कि आपके जो परांठे हैं एकदम सॉफ्ट और एकदम क्रिस्पी बनेंगी, बन करके तैयार होएँगे।
हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे जी, मैं हूं प्रियंका अटल। मेरे चैनल Veg Food Lover में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए तो आज की डिश बनाना शुरू करते हैं।
ये मैंने ले लिया मेथी, ये 2 cup मेथी है जिसे कि मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब इसके, इसका जो कोड़ापन होता है इसे ख़त्म करने के लिए इसे हम भिगो करके रखेंगे 15 मिनट के लिए। ये मैंने ले लिया आधे छोटे चम्मच नमक, इसमें डाल देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे पानी, इसे सोख करके रख देंगे 15 मिनट के लिए। इससे जो हमारी मेथी है उस जो उसका कोड़ापन होता है वो इसका निकल जाएगा। 15 मिनट के लिए इसे हम रख देंगे। 15 मिनट के बाद देखेंगे तो ये अच्छे से भीग चुकी है। अब इसे हम हाथों से निचोड़ करके ऐसे निकाल लेंगे। ये देखेंगे हाथों से निचोड़ लिया है, इसे बाउल में हम निकाल लेंगे ऐसे ही। सारी मैंने मेथी निकाल करके तैयार कर ली है। अब हम लगाएँगे पहले आटा। ये मैंने ले लिया 3 cup गेहूं का आटा, 3 cup लिया है। इसे हम बाउल में डाल देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे बेसन, एक चौथाई कप मैंने लिया है बेसन। बेसन डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है इस परांठे में। फिर मैंने ये ले लिया एक हरी मिर्च कटी हुई, वो डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच डालेंगे नमक और आधी छोटी चम्मच डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर। फिर डालेंगे इसमें अजवाइन आधी छोटी चम्मच। अजवाइन को हाथों से घिस कर डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा परांठे में। फिर इसमें मैं डालूँगी एक चम्मच घी लिया है मैंने देसी घी, वो डाल देंगे। आप चाहे तो ऑयल भी डाल सकते हैं, पर घी डालेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे। पहले जो हमने नमक मिर्च डाली है वो अच्छे से मिक्स हो जाए, नहीं तो अगर अगर मिक्स नहीं करेंगे तो एक जगह पे मिर्ची हो जाएँगी, एक जगह पे नमक हो जाएगा। ये मैंने ले लिया है धनिया, एक चौथाई कप लिया है धनिया, वो डाल देंगे, इससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फिर मैंने जो ये मेथी ली थी वो डाल देंगे। इसे भी हाथों से अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे आटे में। फिर उसके बाद अच्छे से इसे आटा गूंद लेंगे, यानी डो बना करके हम तैयार कर लेंगे। ये देखेंगे अच्छे से मिक्स हो गई है। अब मैंने ये ले लिया है पानी, ये मैंने गर्म पानी लिया है क्योंकि सर्दियों में गर्म पानी से ही आटा जल्दी गूंदता है और एकदम सॉफ्ट हो जाता है। देखेंगे पहले थोड़ा थोड़ा कर करके पानी डालेंगे, एकदम से सारा पानी नहीं डालना है। इसका टाइट, थोड़ा सा टाइट ही डो बना करके तैयार करना है हमें, ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। ये देखेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएँगे तो एकदम आसानी से ये डो बन करके तैयार हो जाएगा बहुत ही जल्दी।
ये देखेंगे मैंने डो बना करके तैयार कर लिया है, एकदम सॉफ्ट। बहुत ही जल्दी अगर आप गर्म पानी से आटा लगाएंगे तो बहुत ही जल्दी लग जाएगी। ये देखेंगे अच्छे से गूंद गया है, सॉफ्ट हो गया है। इस पर हम लगा देंगे एक चम्मच घी और अच्छे से मसल करके इसे भी हम मिक्स करेंगे थोड़ा सा। और आप इसे रखने की भी ज़रूरत नहीं है, साथ के साथ ही आप परांठा बना सकते हैं। बहुत ही मुलायम हो चुका है आटा, बहुत ही सॉफ्ट डो बन करके तैयार हो गया हमारा गाइस। अब हम ले लेंगे आटा, इसे हम बनाएंगे लोई। हम चार लोई बना करके तैयार कर लेंगे। छोटी बड़ी आप अपनी मर्जी के अनुसार बना सकते हैं, जैसे आप खाते हैं। ये देखेंगे मैंने चार लोई बना करके तैयार कर ली है। अब हम इस पे लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा। सूखा आटा ज़्यादा नहीं लगाएंगे, इस पर अच्छा टेस्ट नहीं आता है। थोड़ा सा लगाया उसे भी हम झाड़ करके निकाल देंगे। देखेंगे थोड़ा थोड़ा मैंने लगा लिया है। अब इसे हम बेल लेंगे। यानी पहले मैं आपको दिखाऊंगी चौरस परांठा बना करके, चौरस। ये देखेंगे मैंने बेल लिया है। अब इसमें हम लगाएंगे घी आधी छोटी चम्मच। फिर इसे हाथों से अच्छे से फैला देंगे। फिर इसे हम कर देंगे फोल्ड। पहले एक साइड से करेंगे, फिर दूसरे साइड से फोल्ड करेंगे, फिर साइडों से इसे बंद कर देंगे। पहले इस पर लगाएंगे थोड़ा सा घी, फिर साइडों से बंद कर देंगे। फिर हाथों से अच्छे से प्रेस करेंगे। फिर से थोड़ा सा लगाएंगे सूखा आटा। देखेंगे कि मैं बिल्कुल ही कम लगा रही हूँ सूखा आटा, इस पर ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। जब आपका परांठा बन जाएगा तो उस पर दिखता है तो बहुत ही गंदा टेस्ट आता है, इसलिए मैंने थोड़ा लगाया है। ये देखेंगे इसे अब बेल देंगे, बहुत ही आसानी से बेल रहा है। ज़्यादा सूखा आटा लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ रही है इसमें। ये देखेंगे मैंने इसे बेल लिया है अच्छे से। आप अपने मर्जी के अनुसार बड़ा या छोटा परांठा बना सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ का बनाया है, ना तो ज़्यादा बड़ा ना ही ज़्यादा छोटा। अब इसे रख देंगे साइड पे। अब हम मैं आपको दिखाऊंगी दूसरा परांठा बनाना। इसे प्रेस कर लिया है, इसे बेल लेंगे। इसे सारा नहीं बेलेंगे, एकदम आधा एक बार बेल लेंगे परांठे को। ये देखेंगे मैंने बेल लिया है। अब इस पे हम लगाएंगे घी, लगाएंगे पहले आधी छोटी चम्मच, हाथों से फैला देंगे। अब इसे हम साइडों से पकड़कर बंद करेंगे। अगर आपने कोई भी स्टफिंग भरनी है कोई भी चीज़ की तो इसके अंदर लगाकर ऐसे आप भर सकते हैं। ये देखेंगे साइडों से चेक करके इसे हम बंद करेंगे।
ये देखेंगे इसे ऐसे प्रेस कर देंगे, ये हमारा गोल परांठा बन करके तैयार हो जाएगा गाइस। प्रेस कर दिया है, थोड़ा सा सूखा आटा इस पर हम अब लगाएंगे, बिल्कुल थोड़ा सा लगाएंगे और फिर इसे हम बेल देंगे। ये देखेंगे मैंने परांठा बेल दिया है। अब हम तवा गर्म होने के लिए मैंने पहले ही रख दिया था, इस पर लगाएंगे घी और तवा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमारा परांठा है वो डाल देंगे। थोड़ी देर के बाद इसे पलटेंगे, फिर थोड़ी देर के बाद पलटेंगे और इस पर हम लगाएंगे घी। घी लगाएंगे अच्छे से, थोड़ा ज़्यादा ही घी लगाइएगा, इसे बहुत ही क्रिस्पी परांठे बन के तैयार होंगे। अब इसे हम पलट देंगे और अच्छे से इसे पका लेंगे। ये देखेंगे जो हमारा परांठा है बन गया है एक, दूसरा भी परांठा ऐसे ही हम पका लेंगे। थोड़ी देर के बाद इसे भी पलटेंगे। बहुत ही टेस्टी परांठे बन करके तैयार होते हैं गाइस, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं कम मेहनत में। इस पर भी हम घी लगा देंगे। अगर आप एक बार खाएंगे तो बार-बार खाने का मन करेगा आपका। इतने टेस्टी परांठे ही बने हैं, एकदम क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। आप ये रेसिपी ट्राई करके देखिएगा, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching. राधे राधे जी।